दोस्तों इस वीडियो में आपको एक फिटिंग शर्ट की कटिंग बताएंगे, बहुत ही अच्छे से समझाएंगे। तो इससे पहले इसका मेजरमेंट देख लीजिए, समझ लीजिए और इसके बाद में कटिंग बताएंगे। दोस्तों 29 इंच लेंथ है और 35.5 सीना है और 31 इंच वेस्ट है और 36.5 हिप है, 18 इंच का तीरा है, 24.5 बाजू है और 14 इंच का कॉलर है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छे से समझिएगा।
दोस्तों आपको कपड़े को इस तरीके से सेट करते हुए बिछा लेना है। जो राइट साइड होगी उसको अंदर करना है और रॉन्ग साइड को बाहर करना है और कन्नी से कन्नी मिलाते हुए इस तरह कपड़े को बिछा लेना है। इसके बाद में दोस्तों अपने सबसे पहले एक निशान लगाएंगे कपड़े को सीधा करने के लिए ऊपर से इस तरीके से। इसके बाद में दोस्तों इस शर्ट की लंबाई है 29 इंच, तो 1 इंच एक्स्ट्रा करते हुए 30 इंच पे निशान लगा लेंगे। अब दोस्तों इसका 35.5 सीना है, 35.5 का चौथा बनेगा, चौथा हिस्सा 9 इंच से एक सूत कम। अब दोस्तों अपने क्या करना होगा, आधा इंच कम करके रखेंगे तो वो बनेगा अपने 8.5 से एक सूत कम। यहाँ पे 8.5 से एक सूत कम का निशान लगा लिया और एक यहाँ पे भी लगा लेंगे, जिससे कि अपने सीधा कर पाएँ कपड़े को। अब दोस्तों इस निशान से अपने वेस्ट के लिए, जो कमर के लिए निशान लगाना है वो 16.5 इंच पे लगाना है। तो 16.5 पे यहाँ पे एक निशान लगाना है और यहाँ पे करते हुए एक निशान और लगा लेना है। अब दोस्तों लंबाई पे एक और निशान लगाना है। जैसे अपने 29 इंच लंबाई है, 1 इंच प्लस करते हुए 30 इंच पे निशान लगा लेना है। ये दोस्तों निशान लगने के बाद में इनको सीधा कर लेना है इस तरीके से। अब दोस्तों आपको कन्नी, अगर कन्नी साथ में रखना है तो आप 2.5 इंच पे निशान लगा लें, अन्यथा कन्नी काट के आप 2 इंच पे निशान लगा सकते हैं। तो मैं कन्नी को रखते हुए 2.5 इंच पे निशान लगा लेता हूँ। ये सामने जो दोस्तों पट्टी बनेगी उसके लिए मार्जिन होता है, ये कंपलसरी है दोस्तों, रखना ज़रूरी है। इस तरीके से दोस्तों ये मार्के कर लेने हैं। अब दोस्तों आपको यहाँ से 1.5 इंच डाउन करते हुए एक निशान और लगा लेना है इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, अब आपको तीरे का निशान लगाना है। दोस्तों इसमें तीरा 18 इंच, आधा हुआ 9 इंच और आधा इंच मार्जिन के लिए, तो 9.5 पे मार्का लगा लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे चेस्ट का अपने चौथा हिस्सा लगाना है, तो 35.5 का चौथा हिस्सा बनता है 9 इंच से 1 सूत कम। ठीक है दोस्तों, इसके आगे लूजिंग छोड़ेंगे 2 इंच से 1 सूत कम, फिटिंग शर्ट है इसलिए। ठीक है दोस्तों, ये 3.5 इंच बॉडी से लूज रहेगी शर्ट। अब दोस्तों इसकी कमर है जो 31 इंच है, तो 8 इंच से 2 सूत कम यानी कि 7.75, और यहाँ पे भी 2 इंच से 1 सूत कम। अब दोस्तों हिप में, हिप है 36.5, 9 इंच और 1 सूत ऊपर, 9 इंच 1 सूत ऊपर चौथा हिस्सा, और इसके आगे 1.75 इंच, यहाँ पे 1.75 इंच लूजिंग छोड़ेंगे। और दोस्तों अब हाले की बारी आती है। हाला इसका गला है 14 इंच, तो 5 से डिवाइड करेंगे तो अपने आएगा 2.75 इंच, और इससे थोड़ा कम करके अपने 2.5 इंच पे मार्का लगा देंगे। ठीक है दोस्तों, इसको यहाँ पे इस तरीके से राउंड कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ से आपको 0.75 इंच अंदर करते हुए एक निशान और लगा लेना, जो कि तख्ती के लिए होगा। अब दोस्तों इसको यहाँ पे इस तरीके से शोल्डर डाउन कर लेना है। अब दोस्तों आप शेप हट्टी से मार्किंग करेंगे। यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से इसको राउंड कर लेना है। अब दोस्तों इसमें नीचे से राउंड है शर्ट, तो दोस्तों 2.5 इंच पे इस तरीके निशान लगा के और इसको हाफ में से इस तरीके से राउंड कर लेना है। ठीक है दोस्तों, मैंने 2.25 किया, आप 2.5 इंच भी कर सकते हैं। अब दोस्तों इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों किस तरीके से कटिंग करनी है।
अब दोस्तों सामना कट जाने के बाद में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे एक 0.75 इंच पे निशान लगा लेना है, 0.75 इंच पे, और यहाँ पे भी एक 0.75 इंच का निशान लगा लेना है। ठीक है दोस्तों, अब इसको यहाँ पे यहाँ तक नाप लेना है। ये बन रहा है 10.25 इंच। ठीक है दोस्तों, देखिए अब बैक की कटिंग कैसे करेंगे। दोस्तों जो अपने 10.25 इंच नापा है वो अब आधा इंच बढ़ा के रख लेंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ से 10.25 नापा था तो यहाँ पे 10.75 इंच रख लिया अपने, आधा इंच बढ़ाकर। अब दोस्तों इस निशान को सीधा कर लेंगे बिल्कुल कपड़े को इस तरीके से दोस्तों, इसको सीधा कर लेंगे। अब इसको उठा लेना है। अब दोस्तों जो ये निशान लगाया है इसको इसके बराबर रखना है इसके। ठीक है दोस्तों, और इसको नीचे वाले को भी बिल्कुल यहाँ पे मिला के रखना है और कपड़े को बिल्कुल सही कर लेना है इस तरीके से। इस तरीके से दोस्तों इसको रख लेना है और जो ये निशान है इसको इस पे सीधा कर लेना है। अपनी बैक यहाँ तक ही कटिंग होगी इस तरीके से। अब अपने तीरे के लिए मार्किंग करनी है। तीरा है अपना 18 इंच। तो दोस्तों जो ये यहाँ पे कपड़ा है जो 0.75 इंच का निशान लगाया, अब यहाँ से आपको मेजरमेंट करना है। तो दोस्तों 18 इंच का तीरा, 9 इंच आधा हो गया और आधा इंच मार्जिन के लिए इसका निशान इस तरीके से लगा लेना है। अब दोस्तों इसको शेफट्टी को इस तरीके रखते हुए और ऐसे मार्किंग कर लेनी है और इसको ऐसे राउंड कटिंग कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं जल्दी से कटिंग करके दिखा देता हूँ।
दोस्तों बैक में से आधा इंच फ्रंट से कम करना होता है, ठीक है, आप इस बात का ध्यान रखें हमेशा। अब दोस्तों इसका शोल्डर कटिंग करके आपको दिखाते हैं किस तरीके से शोल्डर की कटिंग करनी है। इस तरीके से दोस्तों पहले कपड़े को फोल्ड कर लें जितना अपना शोल्डर है। जैसे शोल्डर है अपना 18 इंच, 9 इंच और 1 इंच एक्स्ट्रा ही रखें। 10 इंच पे आप मार्किंग करके इस तरीके से कटिंग कर लें। अब दोस्तों सबसे पहले अपने एक सीधा मार्का खींच लेंगे इस तरीके से, और अब यहाँ पे 5.25 इंच और 1.5 इंच डाउनिंग, सामने में अपने हाला 2.5 इंच रखा है तो 2 सूत बढ़ा के रखेंगे इसको, ये 2.75 इंच, ठीक है दोस्तों। अब तीरा है अपना 18 इंच और आधा इंच मार्जिन के लिए, तो 9.5 पे मार्किंग कर लेनी है। और यहाँ से दोस्तों आपको 2 सूत बढ़ाते हुए करना है। जैसे कि यहाँ पे 9.5 किया तो ऊपर 2 सूत बढ़ाते हुए 9.75 इंच यानी कि 2 सूत बढ़ाना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको 3.5 इंच तीरे की चौड़ाई रखनी है। इस तरीके से दोस्तों तीरे की मार्किंग कर लेनी और इसको इस तरह से तीरे को राउंड कर लेना है। अब दोस्तों इसकी कटिंग कर लेंगे अपने। अब दोस्तों रह गई लास्ट अपने स्लीव की कटिंग, तो चलिए स्लीव देखते हैं किस तरीके से कट करनी है।
अगर दोस्तों आपका 36 इंच चेस्ट का हो शर्ट तो आप इस तरीके से जो सिंगल अर्ज का कपड़ा होता है उसमें से भी जैसे डबल कटिंग करते हैं वैसे एक साथ में दोनों स्लीव कटिंग कर सकते हो। अगर बड़ी हो तो आप एक साथ में नहीं कटिंग कर सकते, उस बात का आप हमेशा ध्यान रखें। आपको इस तरीके से कपड़े को रेब कर लेना है। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले आपको एक मार्किंग करनी है यहाँ से इस तरीके से दोस्तों, आपको यहाँ से और यहाँ से आपको जैसे कि जितना अपने 9.25 इंच आता है, सॉरी दोस्तों 9 इंच से एक सूत कम आता है, और इसके आगे आधा इंच आपको मार्जिन के लिए लेना है। अब दोस्तों यहाँ से आपको स्लीव को लेंथ मेजरमेंट करनी है। लेंथ है अपने जैसे स्लीव में 24.5, 24 इंच पे मार्किंग करनी है और यहाँ पे बाजू मोरी रखनी है। दोस्तों 9 इंच का कफ रहेगा, 9 इंच का कफ और 0.75 इंच इससे अधिक फिटिंग शर्ट में। अगर लूज हो तो 1.25 इंच एक्स्ट्रा लगाते हैं। अब दोस्तों इसको यहाँ पे इस तरीके से सीधा कर लेंगे और इस तरीके से इसकी शेप पट्टी से शेप कर लेंगे। अब दोस्तों आपको यहाँ से 3.5 इंच पे इस तरीके मार्किंग कर लेनी है और इस तरीके से इसको राउंड कर लेना है। और दोस्तों जो फ्रंट की स्लीव होगी उसका इस तरीके से राउंड होगा, ये बैक का होगा और ये फ्रंट का होगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसकी कटिंग करके दिखा देता हूँ। अब दोस्तों आपको यहाँ पे दो ही पीस लेने हैं ऊपर वाले, उनको इस तरीके से कटिंग कर लेंगे।
ठीक है दोस्तों, ये अपने स्लीव की कटिंग हो चुकी है। अब इसमें बाजू पट्टी की कटिंग करनी है। उसके लिए आपको इसको इस तरीके से फोल्ड करना है और दोस्तों यहाँ से 1 इंच छोड़ना है और बिल्कुल सीधा कर लेना है और इस तरीके से निशान लगा लेना है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करूँगा आपको दिख रहा होगा। अब दोस्तों इसके दो ही पीस पकड़ने हैं जो बैक के साइड में हैं और इसको इस तरीके से सीधा सीधा कटिंग कर लेना है, लगभग 5 5.5 इंच के आसपास। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से। अब दोस्तों अपनी स्लीव की कटिंग भी हो चुकी है, इसका राउंड देख सकते हो आप। और ये दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताएं लाइक और कमेंट करके। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर भी ज़रूर कीजिएगा।